सब्सक्राइब कीजिए मोड न्यूजव और दबाए बेल आइकन लेटेस्ट न्यूज अपडेट सबसे पहले देखने के लिए फ्रेंड्स आज हम बात करेंगे 2018 में आने वाली टॉप 10 फिल्मों की इस लिस्ट में सबसे पहले नंबर पर है 2.0 जो की रौवर्ट का सिक्वल है इसमें रजनी कान्त, आज विलेन अक्षे कुमार और आज अन एक्टरेस एमी जैक्शन दिखेंगी जैसा कि आप जानते हैं कि यह फिल्म इसी साल रिलीज होने वाली थी लेकिन VFX के काम के कारण यह फिल्म अगले साल 25 जनवरी को ही रिलीज होगी डारेक्टर निरज पांडे एक नई फिल्म I.R को लेके आ रहे हैं इस फिल्म में सिधार्थ मलोत्रा और मनोज बाजबाई दिखेंगे यह फिल्म 26 जनवरी 2018 को रिलीज होगी चंदा मामा दूर के इस फिल्म में सुसान सिंग राजबूत आरमादवन वाजुद्दीन सिधी की दिखेंगे यह फिल्म भी 26 जनवरी 2018 को ही रिलीज होगी बॉलिवुट के परफेक्ट निष्ट कहे जाने वाले अमीर खान की फिल्म Thugs of Hindustan भी अगले साल आएगी यह फिल्म दिवाली पर आने वाली है इस फिल्म में कैटरिना कैफ और अमीता वच्चन भी साथ में दिखेंगे अगला नंबर पदमन का है जिसमें की अक्षे कुमार आजर लीड रोल होंगे और उनके साथ दिखेंगे सोनम कपूर और इस फिल्म में स्पेसल रोल के लिए अमीता वच्चन को भी अप्रोच किया गया है इस फिल्म की रिलीजिंग डेट अभी फिक्स नहीं हुई है बॉलिवुड के दवंग खान सलमान खान अपने दवंग का तीसरा पार्ट लेके आएंगे इस फिल्म में इनके साथ अरवाज खान होंगे और अभी तक इस फिल्म के रिलीजिंग डेट भी फिक्स नहीं हुई है बॉलिवुड के हंसम के जाने वाले रिति क्रोशन अपने फिल्म क्रिस्फोर को लेके आ रहे हैं और यह फिल्म क्रिस्मस में रिलीज की जाएगी दोस्ताना की याद ताजा करने के लिए फिर से अभी सिख वच्चन और जॉन इब्राहम लेके आ रहे हैं दोस्ताना 2 इस फिल्म की अभी रिलिजिंग डेट फिक्स नहीं हुई है बॉलिवूड एक्टर रनवीर सिंग और आलियावट एक नई फिल्म में दिखने बाले हैं फिल्म का नाम है गुल्डी बॉई और इस फिल्म की अभी तक रिलिजिंग डेट फिक्स नहीं हुई है रानी मुखर जी एक बार फिर से बॉलिवूड में वापसी करने जा रही है उनके इस फिल्म का नाम है हिचकिच और अभी तक इसकी रिलिजिंग डेट फिक्स नहीं हुई है ये फिल्म 2018 में आईगी फ्रेंज आप हमें कमेंट से करके बता सकते हैं कि आपके इन में से सबसे फेब्रेट मुवी कौन है और आप कौन से मुवी को देखने जाएंगे और भी लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना बोले मोर नीज भब धन्यवाद जय हिंद बंदे मात्रम